Hello and अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to another video. ICC की टीम पाकिस्तान आ चुकी है, सीट बेल्ट बांध लो, Champions Trophy 2025 की प्रिपरेशंस शुरू हो चुकी हैं। कल पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, PCB चेयरमैन, चीफ सेलेक्टर की team, head coaches, captain Mohammad Amir की वापसी, इमाद वसीम की वापसी एंड बहुत कुछ डिस्कस हुआ। न्यूजीलैंड के लिए टीम की तैयारी, उनको काकुल भेजना, वुमेंस क्रिकेट की सीरीज आ रही वेस्ट इंडीज़ के अगेंस्ट, इसके साथ साथ पहली बार मोहसिन नकवी पीसीबी चेयरमैन ने पेशावर एंड क्वेटा के लिए बात की, उसकी मैं अलग प्रॉपर एक वीडियो बनाऊंगा, लेकिन इसमें सिर्फ हम डिस्कस करेंगे आईसीसी Champions Trophy की प्रिपरेशंस एंड उसकी होस्टिंग को। आज इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल आईसीसी की टीम ने पहला विजिट National Stadium Karachi का किया। आईसीसी के head of events Chris Tetley की क़यादत में वफद के दूसरे अरकान में senior manager event operation Sara Eager और इवेंट ऑपरेशन मैनेजर ओन मोहम्मद जैदी भी शामिल थे। आज मंडे को कराची स्टेडियम का विजिट हुआ, कल यहाँ कदाफी स्टेडियम लाहौर का आईसीसी की टीम विजिट करेगी एंड थर्ड डे वेंसडे को पिंडी इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम का विजिट होगा। तीनों डेज पे तीन स्टेडियम सारे चेक हो जाएंगे, तमाम तर मामलात का जायज़ा लिया जाएगा एंड then उसके बाद डिफरेंट मीटिंग्स भी शेड्यूल हैं पीसीबी चेयरमैन के साथ, सिक्योरिटी हुक्काम के साथ, तमाम तर सिक्योरिटी अरेंजमेंट्स का भी जायज़ा लेंगे, क्योंकि फिर जितनी भी कंट्रीज़ आएंगी, यानी आठ कंट्रीज़ ने आना है, Champions Trophy है, सबको report दी जाएगी कि ये ये मामलात हैं, ये तैयारियाँ हो रही हैं पाकिस्तान में। फिर उसके बाद तमाम तर कंट्रीज़ उस पर satisfaction का इजहार करती हैं एंड then वो विजिट करती हैं उस कंट्री का। तो इस तरह से तो ऑब्वियसली यहाँ पे इंटरनेशनल सीरीज़ हो रही हैं। अभी न्यूजीलैंड की टीम आ भी रही है, वेस्ट इंडीज़ की वुमेंस क्रिकेट टीम आ रही है एंड then Champions Trophy की प्रिपरेशंस के लिए उससे पहले जनवरी फरवरी में एक ट्राई सीरीज़ भी ऑलमोस्ट डन हो चुकी है साउथ अफ्रीका एंड न्यूजीलैंड के साथ। बस आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर लें, आगे भी मैं आपको अपडेट करता रहूँगा और वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा। आज की वीडियो इंपॉर्टेंट होने वाली है। मैंने आपको कहा था जैसे जैसे Champions Trophy की प्रिपरेशन शुरू होंगी मैं आपको अपडेट करता रहूँगा। बाकी जो इंफ्रास्ट्रक्चर की अपडेट्स हैं वो भी साथ साथ आ रही हैं। जैसे मैंने ये Champions Trophy के लिए Gaddafi stadium Lahore, Pindi stadium and Karachi stadium की अपग्रेडेशन रेनोवेशंस की बात हुई। कराची का तो स्ट्रक्चर थ्री डी मॉडल वगैरह हमने आपके साथ शेयर कर दिया था। पिंडी लाहौर के लिए भी काम चल रहा है। पिछली वीडियो में मैंने आपको लाहौर की एक बड़ी अपडेट दे दी थी जो सोर्सेज से सुनने में आ रहा था। पिछली वीडियो मस्त जाके देख लीजिएगा। बाकी क्या प्रिपरेशन है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की, आईसीसी की टीम का क्या रिएक्शन था पहले स्टेडियम कराची का विजिट करने के बाद, और पीसीबी की डेलीगेशन टीम की साइड से CEO, chief operating officer Salman Naseer ने ब्रीफ किया कराची स्टेडियम का हॉस्पिटलिटी बॉक्सेस, पवेलियन एंड जो तीनों स्टेडियम्स की अपग्रेडेशन, खास तौर पे आज कराची का विजिट था तो उसका भी डिस्कस किया उन्होंने, बताया भी नेस्पाक के साथ जो मीटिंग हुई और उन्होंने कहा कि दूसरा जो फार पवेलियन एंड है, ये सामने जो आपको स्क्रीन दिख रही है ये भी ऊपर जाएगी एंड इसकी लेफ्ट साइड पे आपको जो फार एंड है वहाँ पे आपको स्कोर बोर्ड, मैंने आपको अपग्रेडेशन वीडियो में डिटेल से एक्सप्लेन कर दिया था, वो भी सारा डिमोलिश होगा, एक बड़ा पवेलियन इस दूसरी साइड पे भी बनेगा एंड इसके अलावा मजीद जो हॉस्पिटलिटी बॉक्सेस को अपग्रेड किया जाएगा मजीद बनेंगे वो डबल टीयर ऊपर साइड पे। बस आप थ्री डी मॉडल वाली वीडियो जाके देख लीजिएगा। कराची की नाइन पॉइंट्स में मैंने डिस्कस किया जो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने शेयर किया, मैंने अपनी साइड से नहीं शेयर किया। बाकी जो कुछ चेंजेस हुई या अपडेट्स हुई तो भी आने वाली वीडियो में आपको अपडेट कर दिया जाएगा। वीडियो कंटिन्यू रखें, मजीद भी आपको डिटेल्स देते हैं। आईसीसी की टीम ने कुछ suggestions भी दी सीईओ सलमान नसीर को, और इसके अलावा जो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने आईसीसी की टीम को ब्रीफिंग्स दी उस दौरान उन्होंने satisfaction का इजहार किया। ऑब्वियसली करना ही था जब इससे पहले इंटरनेशनल टीमें आ रही हैं, लेकिन एक डिफरेंस आप माइंड में रखें, कि जब इंटरनेशनल टीमें आती हैं, बायलैटरल सीरीज़ होती है, एक दो टीमों को होस्ट करना वो इतना मसला नहीं है, लेकिन ये आठ टीमें एक साथ आएंगी, पूरा एक इवेंट होस्ट हो रहा है। आपको या, आपको याद दिलाता चलूँ, 1996 में Champions Trophy last time Pakistan ने होस्ट की थी। एंड अगर आईसीसी के Champions Trophy के अलावा कोई इवेंट देखा जाए तो 1995 का फाइनल आपको याद होगा, श्रीलंका और ऑस्ट्रेलिया का, वो गद्दाफी स्टेडियम लाहौर में होस्ट हुआ था। तो काफ़ी टाइम बाद आप कह लें कि पाकिस्तान आईसीसी का कोई बड़ा इवेंट होस्ट कर रहा है। लेकिन 1996 की जो Champions Trophy थी वो यूएई शारजा साइड पे हुई थी, पाकिस्तान होस्ट था, पाकिस्तान चैंपियंस भी थी। मतलब अगर ओवरऑल आईसीसी के इवेंट्स की बात की जाए तो 1995 का फाइनली मुझे याद आता है कि वो कदाफी स्टेडियम लाहौर में होस्ट हुआ था। उसके बाद तो आईसीसी का कोई बड़ा इवेंट इस तरह से होस्ट नहीं हुआ, वो वर्ल्ड कप का फाइनल था। एंड now आप कह लें कि आफ्टर ऑलमोस्ट टू डेकेड्स के इस तरह एक आईसीसी का बड़ा इवेंट होस्ट करने को मिला है और पा, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने अब प्रिपरेशंस को तेज़ करना होगा। 10 से 11 महीने आप कह लें कि ऑलमोस्ट रह गए हैं, फरवरी मार्च में होस्ट हो सकती है Champions Trophy 2025। और आईसीसी का इवेंट होता है, आपको पता हो तो पता है कि उसके लिए शेड्यूल साल पहले आ जाते हैं, छः महीने पहले, पाँच महीने पहले, तो इसीलिए ये दस ग्यारह महीने पहले ही आईसीसी की टीम ने विजिट किया है। तमाम तर सिक्योरिटी अरेंजमेंट्स का भी जायज़ा लेगी एंड इंशाल्लाह अप्रूव करेगी। जब कराची स्टेडियम का विजिट करने के बाद उन्होंने सेटिस्फेक्शन का इजहार किया है तो पिंडी एंड लाहौर साइड तो आपको पता है, लाहौर तो हेडक्वार्टर है एंड पिंडी इस्लामाबाद साइड पे आता है, एयरपोर्ट साइड, तो उसका तो ऑब्वियसली अप्रूव करेगी। मतलब कि पाकिस्तान ने Champions Trophy होस्ट करनी ही है। और पिछली जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई उसमें इंडिया के हवाले से काफ़ी क्वेश्चंस किए गए, तो उसके जवाब में पीसीबी चेयरमैन मोहसिन नकवी ने एक ही जवाब दिया कि हम फ़िलहाल सारा फोकस Champions Trophy इंशाल्लाह होस्ट करेगी, यहीं पाकिस्तान में होस्ट करने का हम सोच रहे हैं, ये नहीं सोच रहे कि इंडिया आ रही है या नहीं, वो एक अलग टॉपिक है। मेन इवेंट यहीं पे होस्ट हो रहा है, इंडिया आती है तो मोस्ट welcome. अब आईसीसी का इवेंट है, इस पर काफ़ी डायलॉग्स चलने वाले हैं आने वाले नौ से दस महीने। बहुत ही ज़्यादा वो बमबारी जो हुई थी एशिया कप से पहले, आपको याद होगा हाइब्रिड मॉडल से पहले कितनी डिस्कशन हुई, वो तो खैर एसीसी एशियन क्रिकेट काउंसिल का इवेंट था और जय शाह प्रेसिडेंट थे, लेकिन ये आईसीसी का इवेंट है, इस पर काफ़ी डिस्कशन होने वाली है। I don't know क्या होता है, let's see, but keep that thing in mind के पीसीबी के चेयरमैन मोहसिन नकवी इंटीरियर मिनिस्टर भी हैं पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन के साथ साथ, वो इन मामलात को अच्छे से डील कर सकते हैं। वज़ीर दाखिला का काम होता है ये इंटरनेशनल टीमों का आना, उनका बाहर जाना, तो इन चीज़ों को डील करना। सो डिस्कशन हो सकती है, डायलाग्स होंगे, नई गवर्नमेंट आई है, इंडिया की भी नई गवर्नमेंट आ जाएगी, अब वो अगेन नरेंद्र मोदी आते हैं गवर्नमेंट में या फिर कोई और आते हैं, ऑब्वियसली दिख तो रहा है उन्हीं की मेजॉरिटी है, तो वो डिस्कस हो सकता है। जो पीएम है शहबाज शरीफ, वो पैट्रन चीफ भी हैं पीसीबी के, तो डायलॉग से काम चल सकता है। ये पीसीबी एंड बीसीसीआई के हाथों में नहीं है, एक गवर्नमेंट के मामलात हैं। पॉलिटिक्स दूर करें, डिस्कशन हो, डायलॉग्स चलें, तो दोनों के दोनों टीमों के विजिट तो क्या बायलैटरल सीरीज़, इवन पाकिस्तान के प्लेयर्स आपको अगेन 2008 के पहले आईपीएल एडिशन की तरह आपको आईपीएल में खेलता हुआ देखने को मिले, जो आजकल आईपीएल चल रहा है। लेकिन ये सारे मामलात पॉलिटिकली डिस्कस हो सकते हैं, सॉल्व हो सकते हैं। बाकी इसमें बीसीसीआई हेड या पीसीबी के हेड का कोई हाथ नहीं है, उनके हाथों में नहीं है, सारा गवर्नमेंट एंड पीएम के हाथों में एंड उससे भी ज़्यादा सिक्योरिटी एजेंसीज़ के हाथों में, जो कि बिहाइंड the door काम करती हैं। बाकी साथ की साथ टीमें डन आएंगी, Australia, England, New Zealand, whatever जो भी है, लेकिन सिर्फ इंडिया के साथ ये डिस्कशन चलती रहेगी। Let's see उसका क्या फाइनल रिजल्ट निकल के आता है। कल फिर यहाँ कदाफी स्टेडियम लाहौर की प्रिपरेशन तैयारियों का जायज़ा लेगी, स्टेडियम का ओवरऑल विजिट करेगी आईसीसी की टीम और उसके बाद यहाँ ये पिंडी स्टेडियम की तैयारियों का जायज़ा लिया जाएगा और पिचेस, आउटफील्ड उनको रेडी करना, जिस तरह मोहसिन नकवी ने कहा कि हम बाहर की मिट्टी लाकर वहाँ पे नेशनल क्रिकेट अकेडमी में जो प्रैक्टिस पिचेस हैं, जो कि हर चेयरमैन कहता आया है, लेकिन यह है कि मोहसिन नकवी उनको ऑब्वियसली अब काम करना ही पड़ेगा, चाहे वो वैसी स्टेटमेंट दें या प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, भाई Champions Trophy होस्ट करनी। देखिए आईसीसी की टीम साल पहले ही आ गई है, तो आईसीसी के मामलात में आप पीछे नहीं छुप सकते, आपको तैयारियां करनी पड़ेंगी, अपने स्टेडियम्स अपग्रेड करने पड़ेंगे, आउटफील्ड रेडी करना, पिचेस को बेहतर बेहतर बनाना, अच्छा रिजल्ट देना, फ्लैट और डेड पिचेस ना हो। Let's hope के ऐसी पिचेस ना हो। आपको पता है कि डोमेस्टिक क्रिकेट जब यहाँ पे होती है या बायलैटरल सीरीज़ होती है, ख़ास तौर पे आप देखें टेस्ट क्रिकेट जब होती है तो पाँच पाँच चार चार दिन प्लेयर्स खड़े रहते हैं, बैटिंग कर रहे होते हैं, आउट ही नहीं होते, चार सौ पाँच सौ टारगेट्स बन रहे होते हैं एंड मैच ड्रा हो जाता है at the end of the day. Let's hope के Champions Trophy में एटलीस्ट जो इंटरनेशनल इवेंट है आईसीसी का वो ऑब्वियसली नोट करेगा, उसमें हमें बाउंसी पिचेस देखने को मिले ऑस्ट्रेलिया इंग्लैंड की तरह, और ग्राउंड स्टाफ ऑब्वियसली मेहनत कर रहा होता है स्टेडियम्स में, वो अपना काम कर रहे होते हैं, लेकिन ऊपर से जो इंस्ट्रक्शन आती है वो वही फॉलो कर रहे होते हैं, उसी के मुताबिक वो पिचेस एंड आउटफील्ड को रेडी कर रहे होते हैं। बाकी आप स्टे ट्यून रहिएगा। कराची की तरह लाहौर एंड पिंडी के लिए कोई मॉडल आता है या जो चेयर्स इंस्टॉलेशन है, स्क्रीन इंस्टॉलेशन, ये तो बेसिक है, ये तो हो गई पिंडी साइड पे एंड लाहौर साइड पे, लेकिन जो बड़े पैमाने पे हम अपग्रेडेशन देख रहे हैं, जैसे कराची का उन्होंने ओवरऑल मैप चेंज किया और रूफ़ का भी चेंज करना, उसको ऊपर करना, डबल टीयर डिस्कस करना, कैपेसिटी इंक्रीज़ करना, और यहाँ लाहौर साइड से जो एक सोर्सेज से हमें सुनने को मिला कि जी सामने आपको हेडक्वार्टर दिख रहा है, इससे ऑफिस को बाहर शिफ्ट करना, म्यूज़ियम को बाहर शिफ्ट करना पब्लिक एक्सेस के लिए, और होटल की डिस्कशन उन्होंने की है। तो प्रैक्टिकल स्टेप्स में हमें क्या देखने को मिलता है वो आने वाली वीडियोज़ में अपडेट होता रहेगा, आपने स्टे ट्यून रहना है चैनल के साथ। बाकी जो अंडर कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट्स हैं उसकी तो आपके साथ अब अपडेट ही शेयर की जा सकती है, क्योंकि Champions Trophy 2025 के लिए अब जो डन हो गए वेन्यूज़ वो यही तीन हैं। इसके रेडी होने के बाद चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी ने कहा कि हम बाकी सिटीज़ के स्टेडियम की तरफ जाएंगे। इसके अलावा अगर बाकी न्यूज़ को फॉलो किया जाए तो लोगों ने बहुत कमेंट किए, भाई इमाद वसीम वापस आ गए, मोहम्मद आमिर वापस आ गए, इस पर वीडियो बनाए, वीडियो बनाए, इस पर वीडियो क्यों नहीं बना रहे भाई, मैं क्या इस पर वीडियो बनाऊँ। बस सब वो वेट कर रहे थे, सारी पॉलिटिक्स आप समझ सकते हैं, दोनों ने नहीं खेलना था बा, बाबर आजम के अंडर कैप्टनसी में, जिस तरह ओवरऑल चलता है आपने देखा है, मैं इस पर अब क्या डिस्कशन करूँ। खैर वापस आते हैं, अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, लेकिन मेरिट पे सिलेक्शन करें। ये फिर वही पर्ची सिस्टम ही हो गया, एक तरह से सिफारिश ही हो गई कि चेयरमैन पीसीबी ने डिस्कशन की, कॉल की और मिन्नतें करके उनको वापस ला रहे हैं। भाई ऐसा नहीं होना चाहिए, सब प्लेयर के साथ इक्वल चलना चाहिए, और ऐसा नहीं कि डायरेक्ट आप उठा के उन्हें ला के वर्ल्ड कप में खिलाना शुरू कर दें। एटलीस्ट उनको न्यूजीलैंड टूर में सेलेक्ट करें और डोमेस्टिक क्रिकेट को, डोमेस्टिक क्रिकेट तो खैर फ़िलहाल नहीं है, लेकिन अगर होती भी तो उसमें उनको टेस्ट किया जाता है, खिलाते उन्हें। ऐसा नहीं कि सीधा ला के आप उन्हें सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट भी हमें दो, हमें वर्ल्ड कप भी खेलना है, मतलब कि मनमानियाँ आप फॉलो कर रहे हैं, वही आप वो कहते, एक तरफ कहते हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि हम मेरिट पे काम करेंगे, जो प्लेयर मेहनत करेगा, जिसके मेरिट में पॉइंट्स अच्छे होंगे उनको सेलेक्ट किया जाएगा, फिटनेस टेस्ट और ये वो काकूल भेज रहे हैं, और दूसरी तरफ फिर आप कॉल करके मिन्नतें करके प्लेयर्स को वापस ला रहे हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि इमाद वसीम को नहीं आना चाहिए, मोहम्मद आमिर को नहीं आना चाहिए, आएँ खेलें, पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करें, लेकिन इक्वली तमाम तर प्लेयर्स को ट्रीट किया जाए और जो आप बात करते हैं मेरिट की उसी के मुताबिक फिर आप सिलेक्शन करें। क्योंकि दूसरी तरफ एक बंदा इतनी मेहनत करके आता है, सारा साल डोमेस्टिक क्रिकेट खेल रहा होता है, ग्रास रूट लेवल पे वो खेल के आया होता है, इतनी मेहनत की होती है उसकी मेरिट पे, मतलब कि वो पूरे डोमेस्टिक कायद आज़म ट्रॉफ़ी में, नेशनल टी ट्वेंटी कप में, पाकिस्तान कप में हाईएस्ट स्कोरर रहता है, उनको आप साइड पे कर दें और फिर दूसरों प्लेयर्स को आप मिन्नतें करके टीम में ला के खिलाएँ, तो ये भी फिर खुला तजाद नहीं है। आप क्या कहते हैं? खैर न्यूजीलैंड के टूर के बाद जो न्यूजीलैंड के लिए ऑलमोस्ट स्क्वाड फाइनल होगा वो वर्ल्ड कप के लिए भी फाइनल हो जाएगा, जो एक जून से ट्वेंटी ट्वेंटी फोर का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप शुरू होना है, उसकी भी मैं कोशिश करूँगा आपके साथ एक वीडियो शेयर कर दी जाए। मजीद भी जो जो अपडेट्स आती रहेंगी, आईसीसी की टीम की क्या सजेशन आती है, क्या पॉइंट्स वो शेयर करते हैं आने वाले टाइम में, वो हम आपके साथ शेयर कर देंगे। अभी फ़िलहाल तो वो चुप है, सिर्फ जायज़ा ले रही है। इतना आसान नहीं है आईसीसी की डेलीगेशन टीम को आप सेटिस्फाई करें। उन्होंने इंटरनेशनल स्टेडियम्स का विजिट किया होता है, तमाम तर चीज़ों का उन्होंने पता उन्हें पता होता है। जो जंगले सामने लगे हुए थे ना आज कराची स्टेडियम में, और जब खैर लाहौर एंड पिंडी तो फिर भी थोड़ा बेहतर है उनके जंगले एंड आउटफील्ड वगैरह, लेकिन आज कराची का जो उन्होंने विज़िट किया सामने सिर्फ पाइप्स और जंगले ही नज़र आ रहे थे। और सलमान नसीर जो पोलियन की तरफ इशारा करके बड़े प्राउडली कह रहे थे कि ये इंटरनेशनल स्टैंडर्ड, ये तो वो, उन्हें सब पता है इन तमाम तर मामलात का। खैर लेट्स होप के आगे अपग्रेडेशन हो और आईसीसी कोई प्रोज और कॉन्स तो निकाली गई, ऑब्वियसली सजेस्ट करेगा पीसीबी को, लेकिन ऐसी कोई स्टेटमेंट ना दे दे जिसकी वजह से बाकी कंट्रीज़ ट्रैवल ना करें। खैर अपडेट होते रहेंगे, आप लोग सोशल मीडिया पे आके फॉलो कर लें। एंड इंशाल्लाह पाकिस्तान Champions Trophy होस्ट करेगा। पॉजिटिव उम्मीद रखते हैं, पॉजिटिव सोचते हैं, नेगेटिव नहीं सोचते। मिलेंगे आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।